आप सभी ने अपने मम्मी पापा से, दादा दादी से, नाना नानी से बहुत सारी कहानियाँ सुनी होंगी। कुछ कहानियाँ भूत प्रेतों की होती होंगी तो कुछ कहानियाँ परियों की होती होंगी, कुछ कहानियाँ राजाओं महाराजाओं की होती होंगी तो कुछ कहानियाँ जंगल और इसमें रहने वाले जानवरों से संबंधित होती होंगी। तो इन सभी कहानियों की एक खास बात ये होती थी कि हर कहानी से हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता था कि चोरी नहीं करनी चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, सबके साथ मिलकर रहना चाहिए, मेहनत करनी चाहिए, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। तो हर कहानी हमें कुछ ना कुछ एक अच्छा मैसेज देती थी। तो एक कहानियाँ ही हैं जो भारतीय संस्कृति की इस दुनिया को एक अनमोल भेंट है, एक बहुमूल्य उपहार है। तो अब क्वेश्चन हमारे सामने आता है कि एक कहानियाँ सोशल स्टडीज में किस तरह से हम इसको यूज कर सकते हैं, सोशल स्टडीज को किस तरह से कहानियों के माध्यम से पढ़ाया जा सकता है, क्या ये पॉसिबल है? तो सोशल स्टडीज में हिस्ट्री आता है, यहाँ पे ज्योग्राफी आती है, पॉलिटिकल साइंस आता है और इकोनॉमिक्स आता है। तो अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो अक्सर आपने जो कहानियाँ सुनी होंगी उनमें से राजाओं महाराजाओं की कहानियाँ सुनी होंगी, उनकी वीरता की कहानियाँ सुनी होंगी। तो एक तरह से हम हिस्ट्री के बारे में भी कहानियों में जानते हैं, समझते हैं। और बहुत सारी कहानियों में आपने गरीबी के बारे में, बेरोजगारी के बारे में और उसका लोगों के जीवन पे क्या असर पड़ता है उसके बारे में जाना होगा। तो इस तरह से कहानियों के माध्यम से हम इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र के बारे में भी हम जानते हैं, समझते हैं। और कई सारी कहानियों में आपने राजाओं के दरबार में, वहाँ की न्याय व्यवस्था में किस तरह से उनका शासन चलाया जाता था, ये सारी भी चीजें आपने जानी होंगी। तो इस तरह से हम कहानियों के माध्यम से पॉलिटिकल साइंस को भी हम जान सकते हैं, समझ सकते हैं। और अगर हम बात करें ज्योग्राफी की तो बहुत सारी कहानियों में आपने पहाड़ों से संबंधित कहानियां हैं, जंगल, यहाँ पे रहने वाले लोग, यहाँ पे रहने वाले जानवर, उनसे संबंधित भी कहानियां आपने सुनी होंगी। तो इस तरह से इन कहानियों के माध्यम से हम सोशल स्टडीज जो है, सामाजिक अध्ययन है, सामाजिक विज्ञान है, इस सब्जेक्ट को बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में बच्चों के सामने रख सकते हैं, उनको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से बच्चा भी इसमें रुचि लेकर चीजों को जानेगा, सीखेगा और उसको भी सीखने में मजा आएगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं story telling method की, कहानी कथन विधि की, कि teaching of social science में इसका क्या यूज है, इसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले अगर हम इस मेथड की बात करें, कहानी कथन विधि, story telling method सामाजिक अध्ययन शिक्षण की एक महत्वपूर्ण विधि है। इस विधि में कहानियों को विद्यार्थियों के सामने मौखिक रूप से ऑरली प्रस्तुत किया जाता है और विषय विशेष के जो उद्देश्य है उसको प्राप्त करने का प्रयत्न किया जाता है कि कहानियों के माध्यम से हम बच्चों को जो भी टॉपिक है उसको बताने का प्रयास करते हैं ताकि उस टॉपिक को अच्छे से समझाया जा सके, बताया जा सके। इसके माध्यम से अध्यापक विद्यार्थियों का ध्यान कक्षा, कक्ष और विषय की ओर आकर्षित कर सकता है या करता है। तो देखिए, कहानी के माध्यम से अगर आप बच्चों को बताओगे, बच्चों को समझाओगे, क्योंकि कहानियां जो है बच्चों को पसंद आती हैं और इन कहानियों के माध्यम से ही क्या कर सकते हो आप कि बच्चों को उस सब्जेक्ट की तरफ, अपनी क्लास की तरफ अट्रैक्ट कर सकते हो। अगर एक अच्छा टीचर वही है जो अपनी जो सब्जेक्ट जो बच्चों को पढ़ा रहा है तो कोशिश करे कि उसको एक कहानी का रूप दे दे और उसके द्वारा बच्चों को पढ़ाए, समझाए तो बच्चा उसको इंटरेस्ट लेकर सुनेगा, समझेगा। कहानी द्वारा किसी भी घटना को बड़े ही नाटकीय ढंग से प्रस्तुत किया जाता है। Any incident is presented in a very dramatic way by the story कि कहानी के माध्यम से, इसलिए तो बच्चे का कहानी में इंटरेस्ट होता है क्योंकि कोई भी घटना है, कोई भी इंसिडेंट है, बहुत ही ड्रामेटिक वे में नाटकीय ढंग से प्रस्तुत किया जाता है तो यही चीजें बच्चों को पसंद आती है। ईच स्टोरी है जब पर्पस की प्रत्येक कहानी का कोई ना कोई उद्देश्य होता है, प्रत्येक कहानी से हमें कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। इस विधि के माध्यम से विद्यार्थियों के मन में कल्पना और उत्सुकता जागृत होती है कि कहानी के द्वारा ही बच्चों की जो इमेजिनेशन पावर होती है, जो क्यूरियोसिटी होती है, उसको डेवलप करने की कोशिश की जाती है। अब देखिए, एक आपने मूवी देखी होगी बाहुबली, तो बाहुबली में जो फर्स्ट पार्ट वन था उसमें एक लास्ट में क्वेश्चन छूट जाता है कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। तो इस क्यूरियोसिटी से ही जब नेक्स्ट वर्जन आया तो उसने हजार करोड़ से ज्यादा कमा लिया। तो इस तरह से कहानियों के माध्यम से ही जब कहानियां धीरे धीरे आप आगे बढ़ाते हैं तो बच्चों में वो क्यूरियोसिटी आप डेवलप करिए ताकि बच्चा आगे क्या होगा उसको जानने के लिए बिल्कुल बेचैन रहे। तो इससे क्या होगा कि बच्चा आपकी बातों पे ध्यान देगा और आप जो पढ़ा रहे हो, समझा रहे हो, बच्चा उस पर इंटरेस्ट लेकर चीजों को जानेगा, चीजों को समझेगा। अब हम बात करते हैं इसकी विशेषताओं की, कैरेक्टरिस्टिक्स की। द स्टोरी है इज नैरेटेड ऑरली, कि कहानी मौखिक रूप से सुनाई जाती है। द स्टोरी है जब पर्पस, की प्रत्येक कहानी का अपना एक उद्देश्य होता है। The method is very useful for elementary classes, कि अक्सर हम देखते हैं कि जो कहानी, जो कथन विधि है, जो एलिमेंट्री क्लासेस है, जो प्रारंभिक कक्षा है, उनमें काफ़ी उपयोगी होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो बड़ी कक्षाओं में नहीं इसका यूज किया जा सकता, इसको हर लेवल पे यूज किया जा सकता है। ठीक है। Social science is made understandable through story, कि कहानी के माध्यम से सामाजिक विज्ञान को बहुत ही सुबोध बनाया जा सकता है। इस तरह से पढ़ाया जा सकता है कि बच्चा इजीली उसको अंडरस्टैंड कर सके, समझ सके। इस विधि द्वारा विषय वस्तु को विद्यार्थियों के समक्ष आकर्षक बनाकर प्रस्तुत किया जाता है। By this method the subject matter is presented in front of the student by making it attractive. By this method curiosity about the subject matter, ठीक है, उसको क्या किया जाता है, उसको जागृत किया जाता है। तो इससे क्या होता है कि बच्चों में जो क्यूरियोसिटी होती है सब्जेक्ट के लिए और बढ़ती है, बच्चा जानने के लिए उत्सुक होता है, बेचैन होता है।
इस विधि द्वारा विद्यार्थियों में कल्पना, स्मरण और चिंतन शक्तियों का विकास किया जाता है, क्योंकि स्टोरी के थ्रू बच्चों की जो इमेजिनेशन पावर इसको डेवलप की जाती है। और जब आप बच्चों को कहानी सुनाते हो ना, कहानी के द्वारा कुछ बताते हो तो बच्चे के माइंड में घर कर जाता है और बच्चों को लंबे समय तक याद रहता है। उनकी जो स्मरण शक्ति है, उनकी जो चिंतन शक्ति है, उसका विकास होता है। Through this good civic and social qualities are develop in the student की इसके द्वारा विद्यार्थियों में उत्तम नागरिक और सामाजिक गुणों का विकास होता है। नागरिक गुण, सामाजिक गुण मतलब एक इंसान को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अक्सर इन कहानियों के माध्यम से हम बुरी आदतों से दूर होते हैं और अच्छी आदतों को सीखते हैं। तो इसलिए इसके माध्यम से उत्तम नागरिक और सामाजिक गुणों का विकास होता है। अब हम बात करते हैं कहानी सुनाते समय एक टीचर को, अगर आप सब कहानी के माध्यम से बच्चों को पढ़ा रहे हो, समझा रहे हो, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो सबसे पहली बात आपको ध्यान रखनी है कि अध्यापक कहानी कभी भी पाठ्य पुस्तक पढ़कर नहीं सुनाना चाहिए। मतलब क्या है कि आप कभी भी जो कहानी सुनाओ तो आप बुक को पढ़कर मत सुनाओ, आपको कहानी याद होनी चाहिए और आप पूरा प्रॉपर पूरे हाव भाव के साथ, एक्सप्रेशन के साथ सुनाओ, लेकिन सामने बुक लेकर मत सुनाओ। तो कभी भी बुक पढ़कर कहानी नहीं सुनानी चाहिए। कहानी के माध्यम से बच्चों को विषय वस्तु की जानकारी देनी चाहिए। तो आप मान लो सोशल साइंस के टीचर हो तो आप इस तरह की कहानियाँ बनाओ, इस तरह की कहानियाँ सर्च करो जो आपके विषय से संबंधित हो, ताकि उसको आप कहानियों के माध्यम से आप बच्चों को बता सको, समझा सको। The story should be based on the historical fact, not just imagination. की जितनी भी कहानियाँ हैं, जो नहीं कि सारी इमेजिनेशन पे भी हो, हिस्टोरिकल फैक्ट्स पे भी बेस्ड होनी चाहिए। जैसे हम राजाओं की, महाराजाओं की, उनकी वीरता की, ये सारी जो हम कहानियाँ सुनाते हैं, उनके दरबारों की सुनाते हैं, तो जरूरी नहीं कि सारी की सारी इमेजिनरी हो, फैक्ट के बेस पर भी कहानियाँ होनी चाहिए। The story should be told in a simple language की कहानी बोलचाल की सरल भाषा में सुनाई जाए बच्चों को। The story should be short and simple की कहानी जो है संक्षिप्त और सरल होनी चाहिए, लंबी कहानियाँ नहीं होनी चाहिए। The story should be interesting, impactful and purposeful की कहानी रोचक भी हो, प्रभावपूर्ण भी हो और उद्देश्यपूर्ण भी होनी चाहिए। While preparing a story the teacher should be aware of its objective कि आप जब भी कोई कहानी आप बनाते हो, तैयार करते हो, तो सबसे पहले आपको उसका ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए कि इस कहानी के माध्यम से आप बच्चों को क्या बताने वाले हो, क्या सिखाने वाले हो। कहानी की भाषा शैली एवं विषय वस्तु विद्यार्थियों का जो उनका मानसिक स्तर है, उनका जो इंटरेस्ट है, उसके हिसाब से होनी चाहिए। नहीं कि आप छोटे बच्चों को सुना रहे हो लेकिन कहानियाँ जो है वो जो है मतलब टेंथ ट्वेल्थ लेवल की जो है उस हिसाब से जो लैंग्वेज उसकी हो, ऐसा नहीं है। बच्चों का जो लेवल है उसके हिसाब से आप कहानियाँ सुनाओ, उसके हिसाब से आप वर्ड को यूज करो। जितनी बच्चे छोटे हैं या बड़े हैं तो आप बच्चों को देखो, उसके हिसाब से आपको कहानियाँ तैयार करनी चाहिए।
The story should be such that it increases the curiosity of the student, कि कहानी ऐसी हो जो विद्यार्थियों की जिज्ञासा बढ़ाए। और इसके साथ साथ कहानी में विद्यार्थियों की रुचि को विकास करने के लिए शिक्षक को कहानी के मध्य प्रश्न पूछते रहना चाहिए। जब आप कहानी सुना रहे हो ना क्लास में, तो ये नहीं कि कहानी सुनाते रहो, आप कहानी सुना सुना के बीच बीच में उससे क्वेश्चन बच्चों से पूछते रहो। इससे बच्चा क्या होगा, एक्टिव होगा क्लास में। तो इसलिए कहानी सुनाते सुनाते बीच बीच में आप बच्चों से क्वेश्चन पूछते रहो। अब हम बात करते हैं advantages of story telling method की, कहानी कथन विधि की क्या उपयोगिता है। Through this method knowledge can be easily imparted to the student की इस विधि द्वारा विद्यार्थियों को सरलता से ज्ञान प्रदान किया जा सकता है। इसके अलावा इस विधि द्वारा विद्यार्थियों में कल्पना, स्मरण और चिंतन शक्तियों का विकास किया जा सकता है। और through this good civic and social qualities are develop in the student की विद्यार्थियों में उत्तम नागरिक और सामाजिक गुणों का विकास होता है। Teaching by this method keeps the interest and curiosity of the children in the lesson कि इस विधि द्वारा पढ़ाने से क्या होगा, बालकों की जो रुचि है, जो जिज्ञासा है वो बढ़ेगी, उस सब्जेक्ट की तरफ बढ़ेगी। तो इससे क्या होगा, टीचिंग लर्निंग जो है इफेक्टिव होगा। इसमें ज्ञान प्राप्ति के साथ साथ बच्चों का मनोरंजन भी होता है कि यहाँ पे बच्चा चीजों को सीख भी, सीखता भी है, लेकिन साथ के साथ इंटरटेन भी होता है। By this method the subject matter can also be made effective कि इस विधि के द्वारा विषय वस्तु को और अधिक प्रभावपूर्ण बनाया जा सकता है और उसका प्रभाव बच्चों पर पड़ता है। बच्चा चीजों को जल्दी से जल्दी सीख जाता है, जान जाता है, समझ जाता है। In this method only the real facts are kept in front of the student कि इस विधि में वास्तविक जो तथ्य हैं वही विद्यार्थियों के सामने रखा जाए। तो मुश्किल से मुश्किल जो टॉपिक है, जो चीजें हैं, कोशिश करें कि उसको स्टोरी के थ्रू बच्चों को बताएँ, समझाएँ, ताकि मुश्किल से मुश्किल जो कंसेप्ट है बच्चों को इजीली समझ में आ जाए। तो इस विधि में विद्यार्थी कक्षा से भागता नहीं, कक्षा में बोर नहीं होता, बल्कि उस कहानी की प्रतीक्षा करता है, क्योंकि उसका उस कहानी में इंटरेस्ट है। तो यहाँ पे बच्चा क्लास में बोर नहीं होता, बल्कि क्लास में बिल्कुल अटेंटिव होकर चीज़ों को सुनता है, जानता है। तो इस तरह से कहानी की बात करें, story telling method की बात करें, कहानी कथन विधि की बात करें, तो इसके माध्यम से आप Social Studies को, socialscience को आप बहुत ही इजी वे में बच्चों के सामने पढ़ा सकते हैं, बता सकते हैं, उनको समझा सकते हैं। इससे जो क्लास में जो टीचिंग लर्निंग जो है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होगा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।